एक्सटर्नल ऑब्लिक और ये भी एक्सटर्नल ऑब्लिक इसके पीछे होती है, इसके, क्योंकि इसके पीछे ही है तो यहां से निकलेगी, इलियक क्रेस्ट से निकलेगी, इलियक क्रेस्ट। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome to my YouTube channel NursingWithMukesh. तो फ्रेंड कैसे हो आप सब? आशा करता हूं कि अच्छे होंगे। फ्रेंड्स अगर आप कंटिन्यू मेरी क्लास देख रहे होंगे तो आपको यह पता होगा कि पिछली क्लास में हमने क्या पढ़ा था, ठीक है फ्रेंड। तो फ्रेंड पिछली क्लास में हमने पढ़ा था skeletal muscles of the shoulder and upper limbs, ठीक है, शोल्डर की और हमारे जो अपर लिम्स है पूरी एंटीरियर एंड पोस्टीरियर साइड में मैंने सारी मसल्स एक डायग्राम बना के समझाया था। अगर कोई भी दिक्कत हो फ्रेंड, एक तो यार है ना आप कमेंट नहीं करते यार, कमेंट करोगे तभी तो मुझे पता चलेगा, नहीं बिना कमेंट करे मैं कैसे आपकी प्रॉब्लम को जान पाऊंगा। तो फ्रेंड अगर मेरा समझाने का तरीका गलत हो या आपको ऐसा लगे कि यार सर आप ऐसे समझाओ ऐसे समझाओ, तो आप थोड़ा सा मुझे सजेस्ट कर सकते हो, ठीक है। तो ये सजेशन कैसे दोगे आप? कमेंट करके। तो कमेंट नहीं करोगे वहां तक फ्रेंड आपको पूरा गाइडेंस नहीं मिल पाएगा। तो फ्रेंड पिछली क्लास में पता था, पता है आपको क्या पढ़ा था? शोल्डर एंड अपर लिम्स की स्केलेटल मसल्स की बात की थी। और जितना हो सके फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब करो यार, अपने दोस्तों को भेजो, ठीक है, उनको भी फायदा मिले ना, नहीं फ्री क्लास होगा, फ्री में मिल रही है, एकदम मुफ्त में क्लास है। तो आज हम बात करेंगे, जैसा कि डायग्राम देख रहे हो आप, ये डायग्राम है काय का है फ्रेंड डायग्राम। अगर मोटा मोटा अंदाजा लगाओ तो अगर आपने किसी बॉडी बिल्डर आदमी को देखा होगा या जिम में जो उसके बाइसेप सॉरी सिक्स पैक बने हुए वैसी स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है ना आपको। तो फ्रेंड ये जो मसल्स दिखाई दे रही है आपको, ये है anterior abdominal wall की muscles, muscles of the anterior abdominal wall. तो आज का हमारा जो टॉपिक रहेगा मसल्स यानी skeletal muscle, skeletal muscles of the anterior abdominal wall. जो भी एंटीरियर, एंटीरियर का मतलब ऐसा ही नहीं कि एंटीरियर में जो आपको दिख रही है, एंटीरियर टू पोस्टीरियर जाएंगे तो सारी मसल्स आएगी। पांच प्रकार की मसल्स है यहाँ पे, यानी पांच पेयर, पांच इधर पांच इधर, बीच में इसको दो भागों में डिवाइड किया हुआ है मैंने, देखो ये दो भागों में, एक इधर वाली एक इधर वाली, ठीक है। तो पहले ये सारी बातें करेंगे फ्रेंड्स, उससे पहले हेडिंग डाल देंगे। हेडिंग डालने से पहले फिर मैं आपको बोलूंगा फ्रेंड जितना हो सके चैनल को सब्सक्राइब करो, कमेंट करो। और एक और बात फ्रेंड, एक दो क्लास बाद ये सिस्टम खत्म होने वाला है, मतलब सिस्टम कंप्लीट हो जाएगा हमारा मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम, ठीक है। ये कौन सी क्लास है आज? 26 वाली क्लास, 26 है ना शायद, हाँ 26 क्लास है ये, मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम की 26वीं क्लास चल रही है ये। 30 नहीं होगी उससे पहले पहले हमारा मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम कंप्लीट हो जाएगा। और उसके बाद आपको कमेंट करना है कि सर ये वाला सिस्टम पढ़ाइए। अगर पाँच जनों के भी कमेंट आ गए ना उसमें कि सर हमें रेस्पिरेटरी सिस्टम या फिर नर्वस सिस्टम या फिर इंटेगोमेंट्री सिस्टम या अदर कोई भी सिस्टम, ठीक है, अगर वो आप कमेंट करोगे तभी मुझे पता चलेगा, नहीं तो फिर मैं जो भी सिलेबस में according to syllabus BSc nursing का जो सिलेबस है उसके हिसाब से मैं पढ़ाऊँगा, ठीक है फ्रेंड। तो स्टार्ट करते हैं आज का topic muscles of the muscles का मतलब समझ जाना, बार बार लिखने की आवश्यकता नहीं, स्केलेटल मसल ही पढ़ा रहा हूं। तो muscles of the anterior abdominal wall, यहां पे हेडिंग डाल देते हैं मसल्स, अरे muscles of the anterior abdominal wall, ठीक है friend, muscles of the anterior abdominal wall, muscles of the anterior abdominal, दिख रहा है आपको, प्रॉपर दिखाई दे रहा है, muscles of the anterior abdominal wall, ठीक है फ्रेंड। तो यहां पे जैसा कि मेरा तरीका है फ्रेंड, पहले मैं क्या करता हूं, पूरी जितनी भी मसल्स है पाँच मसल्स उनके नाम लिखता हूं, बट यहां पे थोड़ा सा हम, अ, एब्डोमिनल मसल्स के बारे में, अ, बात करें तो फ्रेंड पाँच प्रकार की एब्डोमिनल मसल्स होती है, ठीक है। अब एब्डोमिनल जो मसल्स हैं ये क्या करती है, पूरा एक तरह से आवरण बनाती है हमारे ऑर्गन्स को, क्या करती है, पूरा पैक करती है आगे पीछे से, क्योंकि इस कैविटी में, इस एब्डोमिनल कैविटी में बहुत सारे इंपॉर्टेंट ऑर्गन पाए जाते हैं, जैसे कि लीवर हो गया, इंटेस्टाइन होगी, स्टोमक हो गया, तो ये सारे, आ, किडनी सब कुछ इसी में रहते हैं, किडनी हो गया, स्प्लीन होगी, तो ये सारे जो, आ, ऑर्गन्स हैं हमारी एब्डोमिनल कैविटी में रहते हैं, उनको भी ये क्या करती है, हमारी जितनी भी मसल्स है ना ये, आ, स्केलेटल मसल, ये प्रोटेक्ट करती है, क्योंकि चारों तरफ एक ऐसा मजबूत आवरण बना लेती है फ्रेंड्स ये, ठीक है। और जैसे हम मूव करते हैं, जैसे हमारा, ये ट्रंक बोल दो इसको, एक ट्रंक बोल सकते हो, या हमारा जो एब्डोमिनल, एब्डोमन है पूरा, एब्डोमेन कैविटी है, उसको जैसे घुमाएँगे, ये वाली, ये ऑब्लिक मसल्स रहेगी यहाँ, जैसे बैंड होंगे तो ये स्ट्रेच, ये, ये, ये सारे मूवमेंट करने में ये जो मसल्स हैं हमारी, आ, एब्डोमिनल मसल्स, आप फ्लेक्शन करो या फिर, आ, साइड मूवमेंट करो, साइड फ्लेक्शन करो, ठीक है। आ, उसके बाद आप जैसे ये लंबार से बैक में जाओ, बैकवर्ड फॉरवर्ड, आ, झुको, तो ये सारे जितने भी मूवमेंट है, रोट-, रोटेशन, ये वाला रो-, रोटेशन, ये जितने भी मूवमेंट है फ्रेंड, ये कौन करा रहा है, ये हमारी मसल्स करा रही है। वो भी कौन सी muscles, skeletal muscles of the anterior abdominal wall, ठीक है। अब यहां पे फ्रेंड आप एक चीज देखो, यहां पे जो anterior abdominal wall है, anterior abdominal wall ये वाली, इसको यहां पे देखो, ये कहां से, ये स्टर्नम है। यहां पे मैं लिख दूं सबसे पहले, ये स्टर्नम का जीफोइड प्रोसेस, लास्ट वाला आपको पता है ना, स्टर्नम के तीन पार्ट होते हैं। ऊपर वाला जो सॉरी सुपीरियर पार्ट होता है उसको मैनुब्रियम बोलते हैं, बीच वाला बॉडी, और जो डिस्टल एंड होता है, डिस्टल पार्ट होता है या इंफीरियर जो पार्ट होता है उसको बोलते हैं जीफोइड स्टर्नम। तो ये क्या है फ्रेंड, जीफोइड स्टर्नम, ठीक है, जीफोइड स्टर्नम या xiphoid process of the sternum, ठीक है, जीफोइड प्रोसेस भी बोल सकते हो आप, जीफोइड प्रोसेस भी बोल सकते हो, xiphoid process of the sternum, ठीक है, xiphoid process of the sternum या जीफोइड स्टर्नम, स्टर्नम का जीफोइड पार्ट है ये, ठीक है, ये वाला। और इससे देखो एक ये मैंने ब्लू लाइन निकाली यहां से, वैसे व्हाइट होती है बट व्हाइट नहीं निकाल सकता, मेरे पास व्हाइट पेन, इसमें व्हाइट बोर्ड में व्हाइट पेन काम नहीं करेगा, तो यहां पे ब्लू लाइन निकाली मैंने, ठीक है, ये ब्लू लाइन निकाली फ्रेंड, इसको बोलते हैं, ये क्या है पहले तो इसको जाने ये क्या है, ये टेंडन, एक तरह से टेंडन है, ये एक कोड है जो जीफोइड स्टर्नम से कहां तक आ रही है, ये वाली स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है आपको फ्रेंड, ये पेल्विक बोन है, और यहां पे ये जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है, यहां पे दो प्यूबिक बोन आके जुड़ रही है, देखो आप प्यूबिक बोन आके जुड़ रही है, और ये क्या हो गया, प्यूबिक सिम्फाइसिस। ये वाली स्ट्रक्चर क्या है फ्रेंड, प्यूबिक सिम्फाइसिस, ठीक है, यहां तक क्लियर, प्यूबिक सिम्फाइसिस। और प्यूबिक सिम्फाइसिस से लेके या जीफोइड स्टर्नम से लेके या जीफोइड प्रोसेस ऑफ स्टर्नम से लेके जो प्यूबिक सिम्फाइसिस तक जब कोड आ रही है, इसको व्हाइट कोड भी बोलते हैं, तो इसका नाम है फ्रेंड लीनिया एल्बा, इसका नाम है फ्रेंड लीनिया अल्बा। ये टेंडेनियस कोड है, एक दिखाई दे रहा है आपको, ये क्या है, लीनिया अल्बा, ये एक टेंडेनियस कोड है जो हमारी एब्डोमिनल वॉल को, anterior abdominal wall को दो भागों में बराबर, लॉन्गिट्यूडनली दो भागों में बराबर भागों में डिवाइड कर देती है, ठीक है फ्रेंड। क्या है ये लीनिया एल्बा, इसको व्हाइट कोड भी बोला जाता है, क्या बोला जाता है, व्हाइट कोड भी बोला जाता है, ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी फ्रेंड, समझ में आ गया यहां तक। और ये क्या है, प्यूबिक सिम्फाइसिस, वो और ये हमारी पेल्विक बोन है दोनों, ठीक है। अब बात करते हैं, हम स्टार्ट करते हैं हमारी कौन कौन सी मसल्स हैं वो यहां पे लिख देता हूं मैं सर, ठीक है फ्रेंड। यहां पे एक कंफ्यूजन है थोड़ा सा फ्रेंड, क्योंकि पांच मसल्स हैं, कुछ बुक्स में किसी, अ, मसल्स को, अ, सुपरफिशियली बताया, जैसे, अ, external muscle, external oblique muscle है, उसको सबसे सुपरफिशियल बताया गया है, सबसे आगे वो होती है एंटीरियरली। किसी बुक्स, दो तीन बुक्स में मैंने देखा तो दूसरी बुक्स में ये जो हमारी, अ, rectus abdominis, rectus abdominis, rectus abdominis muscle है, वो बताऊंगा कौन सी मसल है, उसमें भी बताया। तो यहां पे पहले मैं लिख देता हूं, फिर मैं बता दूंगा कि कौन कौन सी आगे पीछे है वो सारी। ये जो आपको दिख रही ना, ये जो मसल दिख रही है, आप यूं सोच रहे हो कि सारी एक इधर है एक इधर एक, ऐसा नहीं है। एंटीरियर टू पोस्टीरियर है। एंटीरियर में कौन सी है और उसके पैरेलल में कौन सी है। तो यहां पे मैं एक बार पांचों मसल्स के नाम लिख देता हूं, फाइव मसल्स, तो फिर उसके बारे में यहां पे बात करेंगे। तो फर्स्ट वाली मसल है रेक्टस एब्डोमिनिस, ठीक है, रेक्टस एब्डोमिनिस। दूसरी एक्सटर्नल ऑब्लिक, ठीक है, तीसरी इंटरनल ऑब्लिक, चौथी है transversus, transversus V E R, transversus abdominis, ठीक है, पांचवी है quadratus lumborum, quadratus lumborum, quadratus lumborum. तो ठीक है फ्रेंड, ये पांच मसल्स हैं जो हमारी anterior abdominal wall में पाई जाती है, यानी एंटीरियर टू पोस्टीरियर। यहां पे थोड़ा सा कंफ्यूजन रहेगा आपको कि क्वाड्रेटस लैम्बोरम फ्रेंड, आप बोलोगे सर ये तो पोस्टीरियर एब्डोमिनल वॉल की मसल है, बट एंटीरियर टू पोस्टीरियर जाऊंगा तो ये भी मसल्स आ जाएगी। ये हमने पहले पढ़ ली, तो इसको भी आप ऐड कर सकते हो अगर एंटीरियर टू पोस्टीरियर जा रहे हो तो, ठीक है ना। वैसे जो पोस्टीरियर एब्डोमिनल वॉल की बात करें, सॉरी anterior abdominal wall की जो सबसे बैक वाली या सबसे डीप वाली जो मसल है वो है ट्रांसवर्सस एब्डोमिनिस, ठीक है ना फ्रेंड, सबसे लास्ट वाली ये है, बट ये इससे अटैच रहती है तो इसको भी हम पढ़ सकते हैं, इसको भी इसमें ऐड कर सकते हैं। कुछ बुक्स में चार दे रखी है anterior abdominal wall की मसल, कुछ बुक्स में पांच दे रखी है, तो यहां पे हम पांच की बात करेंगे।
तो फ्रेंड सबसे पहले अब यहां पे कौन कौन सी मसल कौन सी है, ठीक है, एक बार नाम लिख देता हूं मैं यहां पे कौन सी मसल कौन सी है, ठीक है। तो रेक्टस एब्डोमिनिस जो मसल है फ्रेंड, ये वाली, ये वाली जो दिखाई दे रही है आपको, ये वाली रेक्टस, ये वाली रेक्टस, रेक्टस एब्डोमिनिस है, ठीक है, रेक्टस एब्डोमिनिस ये वाली मसल है, ठीक है। उसके बाद एक्सटर्नल ओब्लिक, ये देखो ओब्लिक, ये वाली है एक्सटर्नल ओब्लिक, ये वाली, ये कौन सी है, एक्सटर्नल ओब्लिक, और ये वाली है इंटरनल ओब्लिक। ये वाली भी कौन सी है फ्रेंड, ये वाली भी एक्सटर्नल ओब्लिक ही है पूरी। कौन सी है, एक्सटर्नल ओब्लिक, दोनों साइड है ना, पेयर है ये दोनों, दो भागों में डिवाइड है, तो एक इधर है एक इधर है, दो दो है मसल्स, ठीक है ना फ्रेंड। उसके बाद ट्रांसवर्स एब्डोमिनिस, यहां पे मैंने यहां बनाई बट एक्चुअली यहां पे होती नहीं है ये, ये जो मसल है ना हमारी रेक्टस एब्डोमिनिस, इसके पीछे होती है, बट मैंने आपको दिखाने के लिए, क्योंकि वो ट्रांसवर्स ऐसे ट्रांसवर्स होती है तो इसलिए दिखाई। मैं अभी समझाऊंगा, सारी बात समझाऊंगा आपको। ये वाली मसल कहां लिखूं, इसको कहां लिखूं, कहां लिखूं, इसको इधर नीचे खींच लेता हूं। ये वाली जो मसल है फ्रेंड, ये है ट्रांसवर्सस एब्डोमिनस, ट्रांसवर्सस एब्डोमिनिस, ठीक है फ्रेंड, ट्रांसवर्स एब्डोमिनिस। और ये क्वाड्रेटस लैम्बोरम है फ्रेंड, ये बैक साइड से दिखती है, एंटीरियर एंटीरियर साइड से नहीं दिखती। इसको मैंने पढ़ाया था आपको, याद करो थोड़ा सा, अभी मैं बता दूंगा इसके बारे में भी, ठीक है फ्रेंड। अब यहां पे एक एक की बात करते हैं फ्रेंड, एक एक मसल्स को हम पढ़ते हैं, ठीक है। सबसे पहले यहां पे एक कंफ्यूजन है दोनों मसल्स के बीच में फ्रेंड। किसी बुक्स में कहा गया है कि भाई एक्सटर्नल ऑब्लिक है ये सबसे, क्योंकि एक्सटर्नल बाहर ही है तो सबसे क्या होगी, सुपरफिशियल ये होगी, और यहां पे किसी में ये दिखा है, तो यहां पे एक, एक सॉल्यूशन निकल सकता है कि यहां पे ये जो दिख रहा है आपको, ये पूरा भाग, ये वाला पोर्शन, ठीक है, ये कहां से स्टार्ट होती है फ्रेंड, जीफोइड स्टर्नम से आती है और प्यूबिक सिम्फाइसिस तक जाती है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं रेक्टस एब्डोमिनिस की। ये सुपरफिशियल मसल है, यूं सोचो सबसे मोस्ट सुपरफिशियल मसल कौन सी है हमारी, रेक्टस एब्डोमिनिस। ये सोच के चलो आप, रेक्टस एब्डोमिनिस है, ठीक है। ये कहां से निकलती है, इसका ओरिजिन कहां से है, रेक्टस एब्डोमिनिस का ओरिजिन कहां से है फ्रेंड, ये निकलती है फ्रेंड, ये नीचे से निकलती है, ये देखो यहाँ पे प्यूबिक सिम्फाइसिस है और यहाँ पे ये थोड़ा सा जहां पे बोन मिलती है तो ट्रांसवर्स प्रोसेस होता है वहां पे प्यूबिक सिम्फाइसिस, जहां पे प्यूबिक सिम्फाइसिस यानी प्यूबिक बोन जुड़ती है उससे पहले पहले थोड़ी थोड़ी ये जो जगह होती है वहां पे ट्रांसवर्स प्रोसेस होता है, वहां से निकलती है एक तो ये transverse process of the pubic bone, ये प्यूबिक बोन दिखाई दे रही ना आपको, ये इसके ट्रांसवर्स प्रोसेस से, ट्रांसवर्स प्रोसेस से निकलती है और कहां जाती है फ्रेंड, देखो यहां से निकली और अपवर्ड ऊपर गई, ये कौन सी है, रेक्टस एब्डोमिनिस, ठीक है, ऊपर गई और जीफोइड स्टर्नम, यहां पे जीफोइड स्टर्नम के साथ साथ फ्लोटिंग रिब्स भी होगी, लोअर रिब्स, ठीक है, फ्लोटिंग रिब्स भी होगी जो डायरेक्ट स्टर्नम से जुड़ी नहीं हुई होती, वो रिब्स से जुड़ी हुई होती है। तो यहां पे क्या होगी, रिब्स भी होगी, जैसे ये, ये रिब्स हैं, ये डायरेक्ट किससे जुड़ी हुई है, ये डायरेक्ट स्टर्नम, बट यहां पे ऐसी रिब्स भी होगी, ऐसी रिब्स भी होगी। तो ये क्या करती है, यहां पे ऐसे, यहां पे ऐसे समझो ऐसे रिब्स होती है, तो ये रिब्स से भी जुड़ी हुई होती है, लोअर रिब्स से भी जुड़ी होती है। तो निकलती कहां से है, प्यूबिक बोन से निकलती है, ठीक है, प्यूबिक बोन से निकलती है, ऊपर कहां पे जुड़ जाती है, xiphoid process of sternum and lower ribs से जाके जुड़ जाती है, ठीक है फ्रेंड। अब यहां पे देखो, यहां पे one two three four five six, six, ये सिक्स पार्ट दिखाई दे रहे हैं इसको, और बीच में से लीनिया एल्बा द्वारा, लीनिया एल्बा द्वारा इसको डिवाइड किया गया है, और इसी वजह से इस मसल्स को क्या बोला जाता है friend, six packs muscles, six packs muscles बोला जाता है इस मसल्स को। कौन सी, रेक्टस एब्डोमिनस। जो आप देखो, आप बॉडी बिल्डरों को देखते हो, आप यहां पे जो आपको सिक्स पैक बोलते हैं, सिक्स पैक बनाने, सिक्स पैक बनाने, वो जो सिक्स पैक्स यहां पे दिखाई देते हैं फ्रेंड, सिक्स पैक एकदम यहां से प्यूबिक सिम्फाइसिस से लेकर यहां तक, ठीक है ना, ऊपर जीफोइड स्टर्नम तक, तो जो सिक्स पैक दिखाई देते हैं वो रेक्टस एब्डोमिनिस मसल्स जो कॉन्ट्रैक्ट होती है, जो मसल टोन बनती है इस मसल की, रेक्टस एब्डोमिनिस की, वही सिक्स पैक होते हैं ये, और इसी को सिक्स पैक मसल्स भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है फ्रेंड, सिक्स पैक मसल्स भी बोला जाता है। अब ये मसल्स क्या काम करती है फ्रेंड, ये क्या करती है फ्रेंड, एक तो स्ट्रॉन्ग मसल्स होती है, ये चपटी मसल्स होती है, फ्लैट होती है एकदम पूरी ऐसे चपटी है ना, ब्रॉड फैली हुई रहती है, ये चपटी होती है। ये मसल्स क्या करती है, इसके क्या क्या काम है, ये क्या करती है, इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर क्रिएट करती है। जिसे मान लो ताकत लगानी है अपने को, ये सांस को बाहर निकालना है, फोर्सफुली इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन, फोर्सफुली एक्सपायरेशन करना है, एक्सपिरेशन करना है फोर्सफुली, ठीक है, फोर्सफुली सांस को बाहर छोड़ना है। या जब हम डिफिकेशन करते हैं, मल त्याग करते हैं, तब जोर लगाना पड़ता है ना हमें, कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, किसी की ताकत लगाना पड़ता है, तब भी ये मसल्स काम करती है। कौन सी मसल? Rectus abdominis muscle. एक और, जब बच्चा डिलीवर होता है तो फीमेल को यहां से फीमेल के एब्डोमेन को प्रेस किया जाता है या महिला को बोला जाता है कि ताकत लगाओ, जोर लगाओ, जब जाके बच्चा निकलेगा यूट्रस मतलब आगे, ठीक है, डिलीवर होगा। तो जो मसल्स में जोर पड़ता है, जिस मसल का कॉन्ट्रैक्शन होता है चाइल्ड बर्थ के दौरान, वो यही मसल है। कौन सी? रेक्टस एब्डोमिनिस मसल, ठीक है फ्रेंड, यहां तक दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं होगी, समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं एक्सटर्नल ओब्लिक मसल। यहां पे फ्रेंड मैं बात करूं, इसको भी क्या बताया है, इसको क्या बताया है कि ये तो सबसे सुपरफिशियल होती है, बट कुछ, कुछ बुक्स में क्या बोला गया है कि ये इसके नीचे होती है। बट यहां पे एक चीज ध्यान रखो, ये वाला पोर्शन तो हो गया किसका, रेक्टस एब्डोमिनिस, बट जो ये वाला पोर्शन बचा हमारा, ये वाला पोर्शन और यहां तक, ये फ्रेंड इनको भूल जाओ, ये जो मसल है ट्रांसवर्स और इंटरनल, इसको भूल जाओ, ये एक्सटर्नली ध्यान रखो। एक्सटर्नल ओब्लिक पूरी यहां से यहां तक ये पूरी क्या है, एक्सटर्नल ओब्लिक ही है, इसके पैरेलल, ठीक है, इसके पैरेलल कौन सी है, एक्सटर्नल ओब्लिक ही मसल है, ठीक है फ्रेंड। ये भूल जाओ कि यहां पे ट्रांसवर्स भी ये पीछे आएगी, इसके, इसके बैक में है, ठीक है। तो जो ओब्लिक मसल है एक्सटर्नल ओब्लिक, वो ये सोचो आप, ये वाली पूरी ओब्लिक मसल है, ये वाली, ये वाली, ये वाली और ये वाली तो है ही सही, ठीक है। इसके बाद जो आगे आपको एंटीरियर साइड में रेक्टस एब्डोमिनिस के बाद जो भी मसल्स दिख रही है वो कौन सी, एक्सटर्नल ओब्लिक, ये समझो, ठीक है फ्रेंड। अब ये कहां से निकलती है और क्या करती है, ये भी क्या है, फ्लैट है, सबसे बड़ी है, हाँ इससे भी बड़ी है ये, क्योंकि ये इससे भी बड़ी मसल है चौड़ी, चौड़ाई में, ठीक है, और लंबाई में भी बड़ी है, तो इस मसल से बड़ी है, सबसे बड़ी है ये external oblique muscle. External oblique muscle ही सबसे बड़ी है ये। अब ये कहां से निकलती है, ये पहली वाली कहां से, नीचे से निकली, अब ये वाली ऊपर से निकलती है, ऊपर से निकलती है रिब्स से, रिब्स से, रिब्स से निकलती है फ्रेंड। और कहां पे आती है ये, कहां पे आ जाती है ये, देखो यहां पे क्या है, ये इलियक क्रेस्ट, इलियक क्रेस्ट है ये हमारी इलियक बोन का इलियक क्रेस्ट, ठीक है ना, इलियक क्रेस्ट से जुड़ती है। इलियक क्रेस्ट से भी किससे जुड़ेगी फ्रेंड, इलियक क्रेस्ट से भी किससे जुड़ेगी, एपोन्यूरोसिस। यहां पे इलियक क्रेस्ट से जुड़ेगी बट एपोन्यूरोसिस। अब यहां पे एपोन्यूरोसिस शब्द मैंने फ्रेंड आपको बताया था, एपो न्यूरोसिस द्वारा। क्या होता है एपोन्यूरोसिस? वैसे मैंने बताया था आपको, ठीक है, अगर मैं बता दूंगा तो फिर आप क्या बताओगे यार, मैं ही बता दूं, ठीक है। एपोन्यूरोसिस मैंने बताया था फ्रेंड, क्या बताया था कि भाई जो टेंडन होता है ना, टेंडन मसल्स के बाद क्या हो, वो मसल्स, हाँ, पूरा जो कनेक्टिव टिश्यू है मसल्स में लास्ट तक जाता है, फिर लास्ट में जहां पे वो बोन से टच होता है वो टेंडन द्वारा टच होता है, मतलब जुड़ता है, तो वहां पे वो टेंडन बन जाती है। तो टेंडन होता है वो muscles, sorry rope like structure होता है, किसके जैसा होता है, रस्सी जैसा होता है। बट कई बार जो टेंडन होता है ना, एक चपटा फ्लैट, फ्लैट एक सीट जैसा भी होता है, तो उसी सीट को, जो टेंडन की सीट है उसको बोलते हैं एपोन्यूरोसिस। एपोन्यूरोसिस मैंने कहां बताया था, फ्रंटल, फ्रंटल एंड ओसी, occipito frontalis, occipitalis and frontalis, occipito frontalis जो मसल है वो यहाँ पे ऐसे डोम शेप में था ना, बट पढ़ाया था मैंने जब, ठीक है, तो उसी को क्या बोलते हैं, एपोन्यूरोसिस। तो ये जो ज-, आ, ये वाली मसल है ऑब्लिक एक्सटर्नल या एक्सटर्नल ऑब्लिक मसल, ये क्या करती है, यहां पे जुड़ती है जी फोर, आ, सॉरी उससे इलियक क्रेस्ट से, किसके द्वारा, इसी एपोन्यूरोसिस यानी उस चपटे टेंडन द्वारा, उस चपटे टेंडन के द्वारा वहां पे जुड़ती है। और ये सबसे बड़ी है, मैंने बताया आपको सबसे लार्जेस्ट मसल है anterior abdominal wall की एक्सटर्नल ऑब्लिक। ये क्या करेगी फ्रेंड, इसका क्या काम है, इसका क्या काम है, हम जैसे साइड ट्विस्ट करेंगे ना ऐसे, ये वाली एक्सरसाइज करते हैं ना फ्रेंड आप पेट को कम करने के लिए। पेट कम करने का मतलब है कि ये मसल्स ऊपर, मसल्स के ऊपर जो फैट है उसका बर्न हो और मसल्स निकले हमारी। तो ये साइड में जितनी भी मसल्स, ये साइड में, ये जो साइड में जितनी मसल्स हैं, ये वाली मसल, ये oblique muscle, external oblique muscle, external oblique muscle ये, ये, ये कौन सी आ गई यहाँ पे सामने, ये वाली रेक्टस एब्डोमिनिस, और इसके साइड में लेटरल साइड में कौन सी है, एक्सटर्नल ऑब्लिक, ठीक है, रेक्टल, रेक्टस एब्डोमिनिस तो ये और ये एक्सटर्नल ऑब्लिक, ठीक है। उसके बाद इंटरनल ऑब्लिक, इंटरनल ऑब्लिक मैंने देखो फ्रेंड कहां पे बनाई हुई है, यहां पे इंटरनल ऑब्लिक, बट ये यहां पे एग्जैक्ट पोजीशन इसकी यहां पे नहीं होती है फ्रेंड, यहां तो पूरी क्या आ गई, इसकी जो एग्जैक्ट पोजीशन होती है वो इन दोनों, ये जो ऑब्लिक एक्सटर्नल ऑब्लिक और ये भी एक्सटर्नल ऑब्लिक इसके पीछे होती है, इसके पीछे होती है। एक्सटर्नल ऑब्लिक के पीछे कौन सी होगी, इंटरनल ऑब्लिक, ठीक है ना, इंटरनल ऑब्लिक इसके पीछे होती है, ये ध्यान रखना आप। यहां पे जो मैंने डायग्राम ना वैसे नहीं होती, बट ये जो, ये भी ऑब्लिक है, ये भी ऑब्लिक है, ये इंटरनल ऑब्लिक कहां होती है फ्रेंड, इंटरनल ऑब्लिक होती है एक्सटर्नल ऑब्लिक के पीछे। अब ये कहां से निकलती है और कहां जाती है, इसका जो ओरिजिनेट होता है फ्रेंड इलियक क्रेस्ट क्रेस्ट से होता है ये वाला, क्योंकि इसके पीछे ये है तो यहां से निकलेगी, इलियक क्रेस्ट से निकलेगी, इलियक क्रेस्ट से निकलती है और ऊपर जाके रिब्स में, फ्लोटिंग रिब्स में, खास करके पांचवी रिब्स में जाके जुड़ती है ये ऊपर, ठीक है। इनके पीछे होती है ये, इसके पीछे एक्सटर्नल, इंटरनल के पीछे एक्सटर्नल, ये क्या करती है, पांचवी रिब्स में जाके जुड़ती है, ठीक है। और वैसे इसका जो मेन काम है ये भी फ्रेंड किसके द्वारा जुड़ती है, एपोन्यूरोसिस द्वारा, वही एपोन्यूरोसिस द्वारा ही जुड़ती है ये। किसके द्वारा जुड़ती है, एपोन्यूरोसिस द्वारा। एपोन्यूरोसिस द्वारा ऊपर कहां जाती है ये, लोअर रिब्स में जाके वहां भी ये क्या करती है, वो जो चपटा चपटा टेंडन है वो उसको जोड़ता है, रिब्स से जाके जोड़ता है। अब इसका क्या काम है फ्रेंड, इंटरनल है, इंटरनल है तो ये क्या करेगी, ये भी क्या करेगी, मूवमेंट में हेल्पफुल है, ठीक है। और वैसे आप यूं कह सकते हो कि इंटरनल ऑर्गन को भी सपोर्ट प्रोवाइड करती है, ठीक है ना। इंटरनल है तो इंटरनल ऑर्गन को तो सपोर्ट देती है सब मसल ये, ठीक है भाई। तो और वैसे ये मूवमेंट में हेल्पफुल है, ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद हम बात करेंगे transverse abdominalis, transversus abdominis, transversus abdominis. अब ये जो ट्रांसवर्स मैंने यहां पे लिखी है, ये वाली ट्रांसवर्स एब्डोमिनी, ये वाली यहां पे जो दिखाई दे रही है वो यहां पे नहीं होती फ्रेंड, ठीक है, वो जस्ट पीछे होती है इसके रेक्टस एब्डोमिनिस के पीछे, जस्ट किसके पीछे होती है, और डीपेस्ट होती है हमारे एब्डोमिनल वॉल की सबसे अंदर वाली मसल्स होती है, डीपेस्ट होती है, ठीक है, सबसे अंदर वाली, और पूरा पूरा पीछे तक ये ऐसे पूरा एक आवरण बना लेती पीछे, पूरा पीछे, ठीक है ना, एक कवर बना लेती है पूरा, और सबसे डीपेस्ट है। अब ये यहां कहां से निकलती है, और हाँ उसके बाद में बताया कि इसके जस्ट पीछे होती है ये, इसके पीछे होती है, किसके पीछे, रेक्टस एब्डोमिनिस के पीछे, और ट्रांसवर्स होती है ऐसे, देख जो मैंने बनाया डायग्राम ऐसे बिल्कुल वो होती है ट्रांसवर्स। ये ट्रांसवर्स पोजीशन ही तो बोलेंगे, ये ट्रांसवर्स, ये लॉन्गिट्यूडनल होता है, ये ओब्लिक होता है, ध्यान देना आपको, ओब्लिक मतलब आड़ा, ट्रांसवर्स ओब्लिक मतलब तो ऐसे आड़ा, ऐसे ट्रांसवर्स क्षैतिज, और ये लंबवत, ठीक है ना, लॉन्गिट्यूडनली, ठीक है फ्रेंड। तो ये जो डीपेस्ट, डीपेस्ट मसल है हमारे एब्डोमिनल वॉल की, anterior abdominal wall की, और कहां से ओरिजिनेट होती है फ्रेंड, इलियक क्रेस्ट और लंबार वर्टिब्रा से। देखो यहाँ पे इलियक क्रेस्ट और लंबार वर्टिब्रा यही होगी ना, क्योंकि यहाँ पे इलियक, इलियक बोन किससे जुड़ती है, सेक्रम बोन से, और उसके ऊपर क्या होती है, लंबार। तो सेक्रम यहाँ और फिर उधर पोस्टीरियर साइड में उधर कौन सी लंबार आ गई, तो लंबार से निकलेगी वो, तो लंबार से और इलियक क्रेस्ट से, लंबार रीजन प्लस थोड़ा पीछे क्योंकि पोस्टीरियर आ गई डीपेस्ट है तो, तो लंबार और इलियक क्रेस्ट, लंबार और इलियक क्रेस्ट दोनों से निकलती है और निकल के ऊपर जाती है फ्रेंड। ऊपर जाके ये कहां पे जुड़ती है, ये कहां पे जुड़ती है फ्रेंड, ये जो लीनिया एल्बा है ना, लीनिया, ये बैक का बता रहा हूं मैं अब, लीनिया एल्बा अब भूल जाओ आप, इस रेक्टस एब्डोमिनस को भूल जाओ, यहाँ ये मैं बता रहा हूं इसके पीछे वाली ये है ना, ऐसे जुड़ जाती है, ऐसे इस लीनिया एल्बा से जुड़ती है, इस लीनिया एल्बा से जुड़ती है। ये ट्रांसवर्स, ट्रांसवर्स जो मसल्स हैं, ट्रांसवर्सस मसल्स हैं, ट्रांसवर्स एब्डोमिनिस मसल हैं, ये किससे जुड़ती है, इस लीनिया एल्बा से जुड़ जाती है, लीनिया एल्बा से जुड़ती है, वो भी किसके द्वारा, एपोन्यूरोसिस द्वारा। यहाँ पे मैंने एपो, सॉरी, यहाँ पे एपोन्यूरोसिस नहीं बनाया है, वैसे तो मैं यहाँ अगर बनाता एपोन्यूरोसिस, ऐसे चौड़ा चौड़ा ये, ये चौड़ा चौड़ा पूरा टेंडन है, ये टेंडन, ये पूरा टेंडन है यहाँ पे सुपरफिशियल ऊपर, तो ये इसके द्वारा जुड़ता है फ्रेंड, इसके द्वारा क्या होता है, इसके द्वारा जुड़ता है ये एपोन्यूरोसिस द्वारा। और जस्ट पीछे किसके होती है ये मसल, जस्ट रेक्टस एब्डोमिनस के पीछे होती है, ठीक है। और ये क्या करती है, इसका क्या काम है, ये इंटरनल ऑर्गन को प्रोटेक्ट करती, क्योंकि यूं होती है ना, पहले तो यूं आ गई सारी, फिर यूं आड़ी आ गई, इंटरनल ऑर्गन को प्रोटेक्ट करती है, उनको पकड़, उनकी, उनकी पोजीशन में उनको स्टेबल रखती है। कौन सी मसल, ट्रांसवर्स एब्डोमिनिस मसल, ठीक है। लास्ट बात करें friend, quadratus lumborum. Friend quadratus lumborum की बात करें तो ये फ्रेंड वैसे तो पोस्टीरियर एब्डोमिनल वॉल की मसल है, बट इसके जस्ट पीछे होती है, इससे कनेक्ट होती है, ये किससे, इससे टच में होती है ट्रांसवर्स एब्डोमिनस से। ये पिछली क्लास में भी मैंने आपको बताया था, पिछली क्लास में भी इसको मैंने बताया था। और ये इलियक क्रेस्ट से निकलती है पीछे, इलियक क्रेस्ट से निकलती और कहां पे जुड़ जाती है, बारहवीं रिब से, जो अंतिम रिब है फ्लोटिंग रिब, वहां से पीछे ऐसे आपको बताया भी था मैंने डायग्राम बन-, बना के यहाँ पे जुड़ जाती है, ठीक है, यहाँ पे जुड़ती है। और इसका एक ही काम है, ये जैसे हम ये मूवमेंट, ये लेटरल फ्लेक्शन, ये जो मूवमेंट होता है ये मसल्स इसके द्वारा होता है, क्वाड्रेटस लैम्बोरम के द्वारा, क्वाड्रेटस लैम्बोरम के द्वारा। ये हमारे क्या है, जो लोअर रिब्स है ना फ्रेंड, जिनको क्या बोलते हैं फ्लोटिंग रिब्स, उनको भी क्या रखता है, ये स्टेबल रखता है, उनको भी एक तरफ फिक्स रखता है, क्योंकि उनसे जुड़ता है और पीछे लंबार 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 वर्टिब्री से जुड़ता है, तो उन रिब्स को भी ये मसल्स, जो फ्लोटिंग फ्लोटिंग रिब है ना, वो इधर उधर थोड़ी जाती है, बट वो मसल्स के द्वारा स्टेबल रहती है, ठीक है, मसल्स के द्वारा फिक्स रहती है फ्लोटिंग रिब्स, ठीक है ना फ्रेंड। तो ये है। अब यहां पे एक पॉइंट और एक, एक चीज और बच गई फ्रेंड, यहां पे ये जो आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है, ये वाली ब्लू कलर की, ये वाली, ये वाली, यहां पे फ्रेंड ये है, ये है इंग्वाइनल केनाल, सुना होगा ना इंग्वाइनल केनाल, ये है इंग्वाइनल केनाल। अब इस इंग्वाइनल केनाल में क्या क्या है, इंग्वाइनल केनाल मतलब ये वाले पोर्शन हमारा इंग्वाइन ग्रोइन रीजन इंग्वाइन। और यहां पे आपने एक चीज सुनी होगी इंग्वाइनल हर्निया, ऐसा सुना होगा ना चीज, वो बात करते हैं यहाँ पे, थोड़ी सी बात कर लेते हैं। ये जो दिखाई दे रही है आपको ये स्ट्रक्चर, ये है इंग्वाइनल रिंग, इंग्वाइनल केनाल। अब इस केनाल में क्या होते हैं फ्रेंड, इस इंग्वाइनल केनाल में ब्लड वेसल्स भी होती है, ठीक है, ब्लड वेसल्स होती है, नर्व वेसल होती है, और स्पर्मेटिक कॉर्ड क्या होती है, स्पर्मेटिक कॉर्ड होती है, स्पर्मेटिक कॉर्ड होती है, वो किसमें होती है, मेल में। मेल में तो क्या होती है, स्पर्मेटिक कॉर्ड, और फीमेल में क्या होती है, राउंडेड लिगामेंट, राउंडेड लिगामेंट। ये क्या काम करता है ये भी बात करेंगे, ठीक है। एक तो होता है स्पर्मेटिक कॉर्ड जिसमें स्पर्म होते हैं, स्पर्म होते हैं फ्रेंड, इसमें क्या होते हैं, स्पर्म होते हैं। स्पर्मेटिक कॉर्ड यहां से गुजरती है जिसमें स्पर्म होते हैं, जो कहां से निकलती है, टेस्टिस से, ठीक है ना, टेस्टिस से स्पर्म लेके आती है। और जन्म से पहले भी फ्रेंड जो टेस्टिस होते हैं, टेस्टिस बाद में आते हैं स्क्रोटम में, ठीक है ना, बर्थ के बाद, जब बर्थ से पहले जो टेस्टिस होते हैं वो इसी इंग्वाइनल कैनाल में रहते हैं, ठीक है ना, अंदर। जब फिर बाहर जब बच्चा जन्म लेता है तो जब बॉडी टेम्परेचर को, बॉडी टेम्परेचर क्या है, बॉडी टेम्परेचर से स्पर्म क्या है डैमेज हो सकते हैं, जिसलिए उनको बाहर लटका दिया जाता है स्क्रोटम में, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो ये इंग्वाइनल कैनाल है, इसमें क्या क्या होते हैं, blood vessels, nerve, spermatic cord and rounded ligament. एक होता है इंग्वाइनल लिगामेंट, इंग्वाइनल लिगामेंट, ठीक है ना, इंग्वाइनल लिगामेंट, ये चीजें इसके अंदर होती है। यहां पे मेन दो चीजें हैं friend, spermatic cord and rounded ligament. Spermatic cord मैंने बताया आपको क्या करती है, इसमें स्पर्मेटिक कॉर्ड होती है, उसके द्वारा क्या निकलते हैं, आ, स्पर्म, स्पर्मेटिक कॉर्ड के अंदर क्या रहते हैं, स्पर्म। एक तरह से वो क्या है, टेस्टिस से निकल के इससे, आ, इंग्वाइनल कैनाल में रहते हैं स्पर्मेटिक कॉर्ड। उसके बाद राउंडेड लिगामेंट, राउंडेड लिगामेंट भी इसी के अंदर रहता है। ये क्या करता है, फीमेल में पाया जाता है, फीमेल में, फीमेल्स में ये क्या करता है, जो यूट्रस है उसको क्या करता है, सपोर्ट प्रोवाइड करता है, यूट्रस को स्टेबल रखता है, उसको सपोर्ट प्रोवाइड करता है। अब यहां पे एक चीज आपने सुना होगा फ्रेंड, इंग्वाइनल हर्निया। ये जो पार्ट है फ्रेंड, ये वाला जो पार्ट, ये वाला पार्ट, यहां तक तो क्या है, मसल्स आ गई पूरी, स्ट्रॉन्ग मसल्स, तो यहां से तो कोई पार्ट ऐसे आगे नहीं निकल सकता। बट यहां पे से क्या होता है, जैसे मान लो अंदर आते हैं या कोई भी फेट का, फेट, फैटी कोई भी ऑर्गन है, फैटी सबस्टांस है अंदर हमारे एब्डोमिनल कैविटी में, तो वो क्या करता है, प्रेशर, कभी एब्डोमिनल प्रेशर ज्यादा हो जाता है तो उसकी वजह से इस कैनाल को तोड़ के, ये वीक पॉइंट होती है, यहां से ऐसे निकल के इधर आ जाता है, इधर हर्निएशन हो जाता है, उसका मतलब एक केविटी से दूसरी केविटी में चला जाता है। तो जैसे आंत का कोई पार्ट इधर आ गया या कोई भी फैट का कोई भी फैटी मॉलिक्यूल्स या फैटी जो आ, आ, उसका कोई भी आप ऐसे ग्लोब्यूल्स बोल सकते हो, है ना, मांस का टुकड़ा, कोई भी फैट का टुकड़ा, वो इधर इस कैविटी को, इस सॉरी इस कैनाल को क्रॉस करके या इस कैनाल को पार करके इधर आ जाता है, तो उसको बोलते हैं फ्रेंड हर्निया। क्या बोलते हैं? हर्निया। क्या बोलते हैं? हर्निया या हर्निएशन, हर्निया या हर्निएशन। अगर यहां पे आता है इस इंग्वाइनल कैनाल को पार करके एब्डोमिनल कैविटी से दूसरी कैविटी में आ गया, कौन सी कैविटी में? पेल्विक कैविटी में, ठीक है ना। ये पेल्विक कैविटी के यहाँ पे इंग्वाइनल कैनाल पेल्विक कैविटी आ जाती है, इधर एब्डोमिनल कैविटी, इधर पेल्विक, तो यहाँ पे इसको क्रॉस करके ये यहाँ से निकल गया, ठीक है, तो इसको बोलेंगे हर्निया, ठीक है, समझ में आ गया हर्निया। और कौन सा हर्निया होगा वो फ्रेंड? इंग्वाइनल हर्निया। कौन सा फ्रेंड? Inguinal hernia. अब यहाँ पे अब इसको क्या करते हैं, इसका ऑपरेशन किया जाता है फिर, ठीक है, इसको बोलते हैं हर्नियोप्लास्टी। ये जो पार्ट बाहर निकला ना, इसको वापस अंदर करके यहां पे एक सीट रखी जाती है, इससे पैक कर दिया जाता है। ये जो बाहर निकला इसको अंदर कर दिया जाता है, और यहाँ पे क्या किया जाता है, एक सीट रख के इस हर्निया वाली जगह को प्लास्टिक किया जाता है, मतलब रिपेयरमेंट किया जाता है, जिसको बोलते हैं हर्नियोप्लास्टी। क्या बोलते हैं? हर्नियोप्लास्टी, ठीक है फ्रेंड, क्या बोला जाता है? हर्नियोप्लास्टी। तो आशा करता हूं फ्रेंड समझ में आया होगी यार, सब समझ समझा दिया मैंने जितना था जितना। और ये है ना इंग्वाइनल कैनाल दो ढाई से चार सेंटीमीटर के आसपास, और ढाई से चार या पांच सेंटीमीटर के आसपास लंबी होती है, ठीक है ना फ्रेंड। और यहाँ पे होती है, ओब्लिक होती है हमारे एब्डोमिनल वॉल में, ठीक है।
अब नेक्स्ट क्लास में क्या पढ़ेंगे फ्रेंड? नेक्स्ट क्लास में क्या बच गया यार, अब lower limbs, pelvic, pelvic floor and pelvic girdle या लोअर लिम्स की जो मसल्स है वो बच गई। शायद लास्ट क्लास होगी ये, लास्ट या दो क्लास और होगी, उसके बाद नेक्स्ट सिस्टम स्टार्ट करेंगे फ्रेंड। तो कमेंट करके बताइए ना फ्रेंड कौन सा सिस्टम स्टार्ट करना है, ठीक है ना फ्रेंड। और क्लास अच्छी लगी हो तो कमेंट करना, ठीक है ना, नहीं लगी हो तो भी कमेंट करना, ठीक है ना भाई। नहीं लगी सर, हमें पसंद नहीं आई, यहाँ पे आपने ये अच्छी तरह नहीं समझाया, ये यहाँ पे आपने ये गलती कर दी, तो आप कमेंट करके बताओ फ्रेंड, ठीक है फ्रेंड। और सभी मेरे दोस्तों को नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं, ठीक है, हैप्पी नवरात्रि, ठीक है। आप अहमदाबाद से हो तो गरबे का आनंद लीजिए, गरबे के चक्कर में ऐसा नहीं कि पढ़ाई नहीं करो, पढ़ाई भी करनी है पर खूब एंजॉय करो, है ना। राजस्थान से हो तो राजस्थान में भी कर सकते हो आप गरबा यार, राजस्थान में भी बहुत कार्यक्रम होते हैं, अहमदाबाद में तो मजेदार होता है, ठीक है फ्रेंड। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye, love you, take care.